सब्सक्राइब करें Hash Khan unique recipes को, साथ ही बेल आइकन को भी दबाएं ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं तो इसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। और आज हम यहाँ पर बनाने जा रहे हैं aloo chaat, आलू दही की चाट। और ये खाने में बेहद लजीज है, बहुत ही टेस्टी है और हेल्दी भी है एक तरह से। तो आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को पूरा देखें। तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने सारे इंग्रेडिएंट रखी हुई है तो आपको बता देते हैं। यहाँ पर हमने 10 से 15 उबले हुए आलू लिए हैं, बेबी पोटैटोज जिसे कहते हैं, छोटे आलू जो होते हैं, उबाल कर हमने इसे छील लिया है। और यहाँ पर हमने ली है खजूर की चटनी और इसे मैंने घर पर बनाया है। और यह है हरी चटनी और यह है नायलॉन सेव। और यहाँ पर हमने ली है 1 टेबल स्पून शक्कर, और यह है ज़ीरा पाउडर, नमक स्वाद अनुसार। और हमने यहाँ पर ली है आधा कप दही। हमने यहाँ पर दही ली पैकेट वाली, तो इसको हम आधा कप यूज़ करेंगे। और चलिए हम इसे अब बनाना शुरू कर देते हैं। तो एक बाउल में हम सबसे पहले आधा कप दही निकालेंगे। ये रेसिपी हेल्दी भी है और चटपटी भी है, तो आप भी एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें। तो आधा कप दही हमने यहाँ पर ले ली है और दही दही के अंदर हम 1 टेबलस्पून शक्कर डालेंगे। और आप चाहें तो इसे पिसी हुई शक्कर भी डाल सकते हैं। तो अब हम इसमें नमक भी डाल देते हैं थोड़ा सा, और थोड़ा सा ज़ीरा पाउडर। शक्कर से फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है, तो आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा शक्कर डालने से और इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा हो जाएगा। तो आप भी शक्कर ज़रूर डालें। और दही को हम अच्छी तरीके से फेंट लेंगे। ये रेसिपी आप शाम के नाश्ते में भी बनाकर खा सकते हैं या दोपहर में बना सकते हैं। ये काफ़ी हेल्दी है, इसमें दही है, उबले हुए आलू हैं, ज़ीरा पाउडर है, चटनी है, तो ये काफ़ी हेल्दी है। तो दही को हमने अच्छी तरीके से फेंट लिया है और ये उबले हुए आलू के ऊपर हम इस पर दही डाल देंगे। आलूओं को पहले सर्विंग डिश में रखें जिसमें भी सर्व करना हो, और ऊपर से हम अच्छी तरीके से इसके ऊपर दही डाल देंगे। दही काफ़ी गाढ़ी है। आलू को अच्छी तरीके से हम कवर करेंगे। तो ये देखिए हमने आलू को अच्छे से कवर कर लिया है दही से।
तो अब हम इसके ऊपर चटनी वगैरह डालेंगे, जो भी हमने ऊपर से इसे डेकोरेट करना है। तो सबसे पहले हम हरी चटनी लेंगे और हरी चटनी की इस तरीके से लाइन बनाएंगे, या आप जिस तरीके से भी इसे सर्व करना चाहते हैं उस तरीके से आप सर्व करें। मैं इस तरीके से इसे बनाती हूँ। मैं जैसे आप चाहें उस तरीके से इसे सर्व कर सकते हैं। मैंने इस तरीके से चेक्स की तरह इसको मैंने डेकोरेट किया है। एक बार हरी चटनी, फिर खजूर की चटनी। तो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें इसी तरह की वीडियो पाने के लिए। और वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मुझे कमेंट ज़रूर किया करें। आपको कोई भी रेसिपी चाहिए तो आप मुझे कमेंट ज़रूर करें कि आपको कौन सी रेसिपी चाहिए, तो मैं वो आपको बनाकर बताऊंगी ज़रूर। तो ये देखिए चटनी को हमने ऊपर से डाल दिया है, दोनों चटनी को, और ऊपर से हम नायलॉन सेव डाल देंगे। जो बीच में जगह बची हुई है उसमें हम नायलॉन सेव डाल देंगे। अच्छी तरीके से इसे सजाएं ताकि ये देखते ही खाने का मन करे। आप मेरे चैनल पर और भी रेसिपीज़ ट्राई कर सकते हैं और भी रेसिपी को देख सकते हैं। अच्छी सी चाट की रेसिपीज़ हैं और भी बहुत सारी रेसिपीज़ हैं, तो आप मेरे चैनल पर जाकर अच्छी अच्छी रेसिपीज़ देख सकते हैं। और ये हमारा aloo chaat बनकर तैयार हो चुका है अच्छी तरीके से। तो चलिए अब हम इसे सर्व करेंगे। तो ये देखिए हमने इसे सर्व किया है और ऊपर से हम थोड़ा सा चाट मसाला डाल देंगे इसका टेस्ट और बढ़ाने के लिए। तो हमारा aloo chaat बनकर तैयार है, बढ़िया सा टेस्टी सा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है, ये रेसिपी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं ये रेसिपी आपको कैसी लगी, ये वीडियो आपको कैसी लगी।
पानी पूरी का पानी जो तीन फ्लेवर्स में हमने बनाया है यहाँ पर, और ये खाने में बेहद ही लजीज है, बहुत ही टेस्टी है और बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं और इसकी इंग्रेडिएंट देख लेते हैं हमें क्या-क्या चाहिए। तो सबसे पहले हम यहाँ पर एक छोटा टुकड़ा अदरक ले लेते हैं और यहाँ पर हमने लिया है आठ से दस हरी मिर्च और यहाँ पर हमने लिया है पुदीना के पत्ते एक मुट्ठी और यहाँ पर हमने आधा नींबू का रस लिया है।
और एक कप हम यहाँ पर लेंगे हरी धनिया की पत्ती। और इन सारी चीज़ों को हम पीस लेंगे मिक्सी जार में, इसकी चटनी बना लेंगे। तो इन सारी चीज़ों को हम एक मिक्सी जार में डाल देते हैं। और आप भी इसी तरीके से ज़रूर बनाएं। पानी पूरी का पानी बहुत ही टेस्टी बनता है, बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। जब भी आप पानी पूरी बनाएं तो इस तरीके से बनाएं। इसमें हम नींबू निचोड़ देते हैं और इसका नींबू डालने से इसका कलर बहुत ही अच्छा रहता है। पानी का बिल्कुल हरा हरा रंग दिखाई देता है, तो इसका रंग काला बिल्कुल नहीं पड़ता। और इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे और इसको हम चटनी बना लेते हैं, इसे पीस लेते हैं। तो यहाँ पर हमने सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से पीस लिया है। चटनी हमारी तैयार है बनकर। तो अब इसमें हम कुछ और मसाले डाल देते हैं। तो इसमें हम नमक डाल देंगे सफ़ेद वाला टेस्ट के हिसाब से, और इसमें हम काला नमक डालेंगे हाफ टी स्पून, और इसमें हम डालेंगे जीरा एक टीस्पून। और यहाँ पर हमने पानी पूरी का मसाला लिया है दो टीस्पून, इसको भी हम डाल देते हैं। और अब हम इसमें पानी डाल देते हैं और सारी चीज़ों को हम अच्छी तरीके से मिलाकर छान लेंगे। इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिला देते हैं। और यहाँ पर हमने एक बड़ी सी छलनी ली है, नीचे एक बर्तन हमने रखा हुआ है और इन सारी चीज़ों को हम छलनी में डाल देंगे और पानी हम डालेंगे। और पानी बिल्कुल ठंडा होना चाहिए। अगर आपको और टेस्टी पानी पूरी बनाना है तो ठंडा पानी डालें, और या तो पानी पूरी का जो पानी होता है उसमें आप बर्फ़ भी डाल सकते हैं, इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। और इस तरीके से हम इसको अच्छी तरीके से छान लेंगे। चटनी का जो भी ऊपर का जो पल्प है वो ऊपर निकल जाएगा और चम्मच से दबाते हुए इस तरीके से सारा हम पानी निकाल लेंगे। और ये देखिए हमारे पानी पूरी का पानी यहाँ पर तैयार है। इसमें हम और पानी मिला देते हैं, ठंडा पानी। और इसको आप चख लें, अगर नमक कम हो तो नमक थोड़ा सा और डाल दें, और खट्टा आपको अगर और चाहिए तो आप इसमें आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। और इसमें हम थोड़ा सा बूंदी डाल देंगे और ये हमारा तीखा पानी बनकर तैयार है। और अब हम यहाँ पर तीखा और मीठा पानी बनाएंगे। तो यहाँ पर हम लेंगे दो टेबलस्पून हरी चटनी, तीखी वाली हरी चटनी जो होती है वो हम यहाँ पर लेंगे। और आधा कप हम इसमें डालेंगे इमली और खजूर की जो खट्टी मीठी चटनी होती है वो हम यहाँ पर आधा कप ले लेंगे।
यहाँ पर हम तीखा और मीठा पानी बना रहे हैं, तो तीखी चटनी और मीठी चटनी हम डालेंगे खजूर की। और ये हम यहाँ पर पानी पूरी का मसाला हम डाल देते हैं एक टीस्पून, और हाफ़ टी स्पून हम इसमें डालेंगे ज़ीरा पाउडर और नमक स्वाद अनुसार, और थोड़ा सा हम काला नमक डाल देते हैं। और इसमें हम ठंडा पानी डाल देंगे और सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और इसको भी चख लें, अगर नमक कम हो तो नमक और हम डाल देंगे इसमें थोड़ा सा। और यहाँ पर हम थोड़ा सा और खट्टी मीठी चटनी डाल रहे हैं। यहाँ पर लगभग हमने आधा कप, यहाँ पर हमने आपको पहले बताया है, आधा कप हमने यहाँ पर लिया है। तो ये बनकर तैयार है बिल्कुल। इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं। और इसमें हमने हरी चटनी डाली है, तो इसे भी हम छान लेंगे एक छलनी की मदद से। तो एक बाउल में हम इसे छान लेते हैं। ये देखिए, इसको हमने अच्छी तरीके से छान लिया है। तो ये हमारा खट्टा मीठा और तीखा पानी बनकर तैयार है। और इसमें भी हम थोड़ा सा बूंदी डाल देंगे। ये देखिए, हमारा तीखा मीठा पानी बनकर बिल्कुल तैयार है। तो अब हम मीठा पानी बनाएंगे। तो एक बाउल में हम खजूर और इमली की मीठी चटनी डालेंगे। खजूर की चटनी जो होती है मीठी वाली, वो हम इसमें डाल देते हैं। आधा कप हमने यहाँ पर लिया है। और अब हम इसमें पानी डालेंगे। इसमें ज़्यादा चीज़ें डालने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि हम मीठा पानी बना रहे हैं। तो इसमें अभी हम ठंडा पानी डाल देंगे। और इसमें भी कुछ थोड़े से मसाले डाल देते हैं। एक चौथाई टीस्पून हम इसमें डालेंगे पानी पूरी का मसाला और थोड़ा सा सफ़ेद नमक डाल देते हैं। और एक चौथाई टीस्पून हम इसमें डालेंगे ज़ीरा का पाउडर और काला नमक हमने इसमें डाला है। और सारी चीज़ों को हम अच्छी तरीके से मिला लेंगे। इसको भी टेस्ट कर लें, अगर नमक कम लग रहा हो तो आप इसमें नमक डाल सकते हैं। और खट्टापन अगर कम हो तो पानी पूरी का मसाला भी आप इसमें डाल सकते हैं। और इसमें भी हम बूंदी डाल देते हैं। ये भी हमारा मीठा पानी बनकर तैयार हो गया। तो तीन तरह के पानी हमने यहाँ पर बना लिए हैं। तो चलिए सब हम सर्व करेंगे। और ये देखिए, तीनों पानी हमने एक साथ रखा हुआ है। और थोड़े से हमने गोलगप्पे लिए हैं यहाँ पर, और इसको हम तोड़ लेते हैं। और उबली हुई हमने स्प्राउट ली है, मूंग जिसे कहते हैं, और उबला हुआ सफ़ेद वटाना जिसे कहते हैं, वो हमने यहाँ पर लिया है। तो गोलगप्पे में हम इसको भरेंगे और जो भी पानी आपको पसंद हो उसके साथ आप इसे खा सकते हैं।
और हमने यहाँ पर भीगी हुई बूंदी भी ली है, उसको भी आप गोलगप्पे में भर कर इसे खा सकते हैं इस पानी के साथ में। तो ये हमारा तीन तरह का पानी बनकर तैयार है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो, ये रेसिपी पसंद आई हो, तो इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं ये तीन तरह का पानी पूरी का पानी आपको कैसा लगा, इसकी रेसिपी आपको कैसी लगी, ये वीडियो आपको कैसी लगी।
वेट लॉस रेसिपी चना चाट की, जिसे आप इफ्तारी में खा सकते हैं और बहुत सारा वज़न घटा सकते हैं। आप इसे नॉर्मल डे में भी खा सकते हैं। बहुत ही स्वादिष्ट है, बहुत ही आसानी से बन जाता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने एक कप हरा चना लिया है, इसको हमने आठ घंटे के लिए भिगो दिया था। इसमें बहुत सारा फाइबर होता है, बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट होता है, तो इसलिए हमने यहाँ पर हरा चना लिया है। इसमें हम डालेंगे एक कप पानी। आप चाहें तो नॉर्मल चना भी ले सकते हैं, भूरा चना। इसमें हम डाल देंगे नमक और एक चौथाई टीस्पून लाल मिर्च पाउडर। यहाँ पर हमने छोले मसाला लिया है, एक चौथाई टीस्पून हम इसे भी डाल देंगे। सारी चीज़ों का हम एक साथ उबालेंगे ताकि चने में इन सब का फ्लेवर अच्छी तरीके से आ जाए। अब हम कुकर का ढक्कन लगा देंगे और इसे हम चार से पाँच सीटी आने तक अच्छी तरीके से पकने देंगे। हमारा चना पक चुका है, इसको हमने अच्छे से छान लिया, इसका पानी निकाल दिया है। इसको हम एक बाउल में डालेंगे। देखिए कितने अच्छी तरीके से चना पक चुका है। इसमें हम डालेंगे एक प्याज बारीक कटा हुआ, मीडियम साइज़ का प्याज ले। चना भी गर्म है, इसके साथ ही हम इसे सब इन सबको मिला लेंगे। एक मीडियम साइज़ का टमाटर है, उसे भी हमने बारीक काट लिया है। दो हरी मिर्च है बारीक कटी हुई। कुछ धनिया के पत्ते लेंगे हम बारीक कटी हुई। इन सब का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। इसमें हम डालेंगे आधा नींबू का रस। यहाँ पर हमने एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल लिया है, इसे हम एक टेबलस्पून डालेंगे। इससे भी काफ़ी अच्छा वेट लॉस होता है, तो हम इसे डाल देंगे। इसे हम फ्राई बिल्कुल नहीं करेंगे चनों को, इसी से इतना अच्छा फ्लेवर इसका आएगा। ऑलिव ऑयल से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल को हम किसी भी चाट में डाल सकते हैं। यहाँ पर हमने चाट मसाला लिया है, टेस्ट के हिसाब से डालेंगे स्वाद अनुसार।
और अब हम डालेंगे एक चौथाई टीस्पून काला नमक। नमक हमने इसमें पहले से डाला था तो हमने इसे छान लिया था, बिल्कुल थोड़ा सा डालेंगे स्वाद के लिए। सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिला लें। ये बनकर बिल्कुल अच्छी तरीके से तैयार है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो अभी लाइक कर दीजिए। चलिए अब हम इसे सर्व करते हैं। इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। इसे आप अफ्तारी में खाएं, नॉर्मल डे में भी खाएं, इससे अच्छे से वेट लॉस होता है। ये एक वेट लॉस रेसिपी है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस रेसिपी को शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और लाइक करें और कमेंट में ज़रूर मुझे बताएं कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। रगड़ा पैटीज़ जो एक स्ट्रीट फूड है और खाने में बेहद लजीज होता है, बहुत ही टेस्टी होता है। तो आप भी इस तरीके से ज़रूर ट्राई करें। और आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को पूरा देखें बिल्कुल आखिर तक। तो चलिए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। बनाना बहुत ही आसान है। तो यहाँ पर हमने एक बर्तन लिया है, एक कढ़ाई ली है छोटी सी, और इसमें हम तेल गरम करेंगे। तो यहाँ पर हमने दो टेबलस्पून तेल लिया है और तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। तेल हमारा गर्म हो चुका है तो हम इसमें डालेंगे एक प्याज और दो से तीन हरी मिर्च बारीक कटी हुई, और इसको हम चलाते हुए थोड़ा सा भून लेंगे, हल्का सा फ्राई कर लेंगे। ये देखिए प्याज को हमने फ्राई कर लिया है और इसमें हम आधा कटा हुआ टमाटर डालेंगे। इसको भी हम चलाते हुए भून लेंगे। ये देखिए टमाटर भी अच्छी तरीके से नरम हो चुके हैं, भुन चुके हैं। इसमें हम डालेंगे एक चौथाई टीस्पून हल्दी पाउडर और ज़रा सा नमक डालेंगे हम। और सारी चीज़ों को हमने अच्छी तरीके से भून लिया है। तो यहाँ पर हमने एक, एक से डेढ़ कप हमने यहाँ पर सफ़ेद मटर लिए, इसको हमने बॉईल कर लिया था कुकर में और नमक डालकर, तो इसको हमने डाल दिया। और हमने थोड़ा सा पानी लिया है, बिल्कुल आधा कप, और इन सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिला लेंगे। तो ये देखिए रगड़ा हमने तैयार कर लिया है अच्छी तरीके से। और इसमें हम डाल देंगे हाफ टी स्पून चाट मसाला पाउडर। चाट मसाला से टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और हम इसमें बारीक कटी हुई धनिया की पत्ती डालेंगे और गैस को हमने बंद कर दिया है और सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिला लेंगे। तो ये देखिए रगड़ा हमारा बनकर तैयार हो चुका है। तो अब हम इसे साइड में रख देते हैं और पैटीज़ बनाने की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पर हमने दो उबले हुए आलू लिए हैं, इसको हम एक बाउल में डालकर इसे हम मैश कर लेंगे। अच्छी तरीके से हाथों से मैश कर लें।
और पैटीज़ बनाना बहुत ही आसान है। आप चाहे तो आलू की टिक्की भी पैटीज़ की जगह पर यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें हम बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे, बारीक कटी हुई हरी धनिया, थोड़ा सा हल्दी पाउडर एक चौथाई टीस्पून और ज़रा सा नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। और सारी चीज़ों को हम अच्छी तरीके से मिला लेंगे। अच्छी तरीके से मैश कर लें। और इसमें हम थोड़ा सा डालेंगे अदरक का पेस्ट एक चौथाई टीस्पून। और सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाकर हम इसकी पैटीज़ बना लेंगे। तो अब हम दोनों हाथों पर थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और पैटीज़ बना लेंगे। इस तरीके से हम पैटीज़ का शेप दे देंगे। आप अपने हिसाब से छोटा या बड़ा पैटीज़ बना सकते हैं, अपने हिसाब से जो आपको लगे। तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा छोटा साइज़ का ही बनाया है। इस तरीके से हम सारे पैटीज़ को बना लेंगे। और जब भी आपको भूख लगी हो, सुबह या शाम को, जब आपको चाट खाने का मन हो या रगड़ा पैटीज़ खाने का मन हो, तो इस तरीके से हम फटाफट इसे हम बना सकते हैं। तो ये देखिए सारे पैटीज़ को हमने अच्छी तरीके से बना लिया है। तो चलिए अब हम इसे फ्राई करते हैं। तो हमने पैन में बिल्कुल थोड़ा सा तेल लिया है। हमने इसे नॉन स्टिक पैन में ही बनाना है क्योंकि बहुत स्टिकी होता है ये। तो हमने यहाँ पर इसे नॉन स्टिक पैन में बनाएंगे। और यहाँ पर हमने थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर पानी में घोल लिया है। दो टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर को हमने थोड़ा सा पानी में घोल लिया था। और टिक्की को हम कॉर्नफ्लोर में डालकर इसे हम पैन में डालेंगे। तो सारे पैटीज़ को हम इसी तरीके से बना लेंगे और दोनों तरफ से हम पलट कर इसे सेक लेंगे। तो देखिए हमने दोनों तरफ से इसे पलट लिया था, सेक लिया था। और अब चलिए हम इसे असेंबल करते हैं, सर्व करते हैं। तो एक प्लेट में हमने रगड़ा को रखा है। इस तरीके से हमने रगड़ा को एक प्लेट में निकाल लिया है और इस पर हमने जो पैटीज़ बनाया था वो हम इस पर रख देंगे।
बहुत ही टेस्टी रगड़ा पैटीज़ बनकर तैयार है। आप भी इसी तरीके से ज़रूर ट्राई करें। इस पर हम बारीक कटी हुई थोड़ी सी प्याज डालेंगे और हरी चटनी, तीखी वाली हरी चटनी जो होती है वो हम इस पर डालेंगे। और इमली इमली और खजूर की खट्टी मीठी चटनी जो होती है वो डालेंगे। और ऊपर से हम थोड़ा सा नींबू का रस छिड़क देंगे। और हमने यहाँ पर नायलॉन सेव जो होता है, चाट वाली सेव, वो हमने यहाँ पर ली है। और थोड़ा से बारीक कटे हुए टमाटर, इन सारी चीज़ों से हम इसे डेकोरेट करेंगे। और थोड़ी सी धनिया की पत्ती डालेंगे ऊपर से। तो हमारी रगड़ा पैटीज़ बनकर तैयार है, सर्व करने को बिल्कुल तैयार है। तो हमने यहाँ पर रगड़ा पैटीज़ को सर्व किया है हरी चटनी, मीठी चटनी के साथ। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो, ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं ये रगड़ा पैटीज़ की रेसिपी आपको कैसी लगी, ये वीडियो आपको कैसी लगी।
और आज हम यहाँ पर बनाने जा रहे हैं हरे मटर की और आलू की घुघरी या घुगनी भी इसे कह सकते हैं। तो ये वीडियो मैं अपने एक सब्सक्राइबर के रिक्वेस्ट पर बना रही हूँ, फरीदा खान की रिक्वेस्ट पर, और बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं और आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को पूरा देखें। तो यहाँ पर सबसे पहले हम धनिया पत्ती लेंगे और यहाँ पर हमने लहसुन ली है, हरी पत्ती वाली लहसुन, आप चाहें तो नॉर्मल लहसुन ले सकते हैं। और पाँच से छः हरी मिर्च हमने यहाँ पर ली है, आप चाहें तो तीखा कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो इन सब का हम पेस्ट बनाएंगे, यानी कि हरी चटनी बनाएंगे। तो सारी चीज़ों को हम मिक्सी जार में डाल देंगे और इसमें हम डाल देंगे नमक। तो हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, अपने टेस्ट के हिसाब से, कम होगा नमक तो और हम डाल देंगे। और इसमें हम थोड़ा सा पानी डालकर इसे हम अच्छी सी चटनी बना लेते हैं। और यहाँ पर हमने कढ़ाई को गर्म करने को रखा है। तो कढ़ाई में हम तेल गरम करेंगे तीन टेबलस्पून, और तेल को अच्छे से गर्म होने दें। और अब हम इसमें डालेंगे तीन सूखी लाल मिर्च, एक चौथाई टीस्पून ज़ीरा और हींग। इससे हम तड़का लगाएंगे। तो इसे हम तेल में डाल देते हैं। और यहाँ पर हमने आधा किलो हमने हरी मटर ली है, वो अभी हम इसमें डाल देते हैं। और तेल में चलाते हुए अच्छी अच्छी तरीके से भून लेंगे हम, लगातार इसे हम चलाते रहेंगे। और यहाँ पर हमने दो आलू लिए थे, इसको हमने छोटे टुकड़ों में काट लिया है, इसको भी डाल देंगे। आप चाहें तो बिना आलू के भी इसे बना सकते हैं, लेकिन आलू डालने से भी और अच्छा लगता है। आप इसे सुबह के नाश्ते में बना सकते हैं या शाम को खाना हो तो आप बना सकते हैं।
आप इसे रोटी से भी खा सकते हैं और या फिर इसे ऐसे ही खा सकते हैं। तो हमने इसमें हरी चटनी डाल दी है और इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और इसमें थोड़ा सा पानी डाल देते हैं, लगभग आधा कप। और इसे हम ढककर पकाएंगे अच्छी तरीके से। ढककर 10 मिनट के लिए पकने देंगे ताकि मटर और आलू अच्छे तरीके से गल जाए। और ये देखिए पानी अच्छी तरीके से सूख चुका है। तो इसे हम अच्छे से चलाते हुए थोड़ा सा भून लेंगे और आलू को चेक कर लें, अगर गले नहीं हो तो इसे हम ढककर लो फ्लेम पर 5 से 10 मिनट के लिए और पका लेंगे। और ये देखिए अच्छी तरीके से सारी चीज़ें पक चुकी हैं, मटर भी गल चुके हैं और आलू भी। तो हमारी घुगनी बनकर तैयार है। तो चलिए अब हम इसे सर्व करेंगे। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो, ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं ये आलू और हरे मटर की घुगनी की और या घुघरी की रेसिपी आपको कैसी लगी, ये वीडियो आपको कैसी लगी।